दोस्तों, बीच मैदान में ही बेईमानी कर अंपायर और न्यूज़ीलैण्ड ने किया rishabh pant को आउट तो मच गया बवाल। गुस्से में rishabh pant और गौतम गंभीर ने कर दिया कुछ ऐसा देख पूरे क्रिकेट जगत की फटी की फटी रह गई आंखें। तो आखिर क्या था वह मामला, क्यों जानबूझकर rishabh pant को दिया गया आउट, आखिर क्यों अपना गुस्सा काबू में नहीं कर पाए rishabh pant? न्यूज़ीलैण्ड खिलाड़ियों की बेईमानी बीच मैदान में हुआ वह तगड़ा बवाल, वह तगड़ा ड्रामा तो हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे ही। लेकिन उससे पहले यदि आपको भी लगता है कि rishabh pant not out थे तो हमारी इस वीडियो को दिल से एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। दोस्तों, इंडिया न्यूज़ीलैण्ड के बीच तीसरे test match के तीसरे दिन हमें एक गजब का विवाद देखने को मिला, जिसकी अब पूरे क्रिकेट जगत में चर्चा हो रही है। जी हां दोस्तों, चौथी पारी में टीम इंडिया को जब जीत के लिए केवल एक सौ सैंतालीस रन चाहिए तो उसका पीछा करते हुए भारत का बैटिंग क्रम ताश के पत्तों की तरह बिखर गया था। केवल rishabh pant थे जो एक तरफ से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहे थे। उन्होंने अपनी शानदार पचास की और लंच ब्रेक के बाद भी उन्होंने टीम इंडिया को जीत की तरफ आगे बढ़ाना जारी रखा। लेकिन दोस्तों, तभी उनके विकेट पर बवाल मच जाता है। जी हां दोस्तों, दरअसल पारी का बाईसवां ओवर लेकर आए थे एजाज पटेल, जिनकी चौथी गेंद पर rishabh pant चकमा खा जाते हैं। गेंद उनके बल्ले का बाहरी किनारा लेकर विकेट कीपर टॉम ब्लंडेल के हाथों में जाती है। न्यूज़ीलैण्ड के खिलाड़ी और गेंदबाज जोर से विकेट की अपील करते हैं, लेकिन अंपायर ने rishabh pant को आउट नहीं दिया था, जो बिल्कुल सही भी था। लेकिन तभी न्यूज़ीलैण्ड के खिलाड़ियों ने इस पर रिव्यू लेने का फैसला किया और फिर जो हुआ उस पर कोई अपनी आंखों पर भरोसा नहीं कर पाया। जी हां दोस्तों, दरअसल जब थर्ड अंपायर ने उसे दोबारा से चेक किया तो यह बता पाना मुश्किल था कि गेंद rishabh pant के बैट पर लगी है या उनके दस्तानों पर लगकर विकेट कीपर के हाथों में गई है। यह डिसीजन काफी मुश्किल हो रहा था और अंपायर के पास कोई भी ठोस सबूत नहीं थे जिससे वह rishabh pant को आउट दे सके। ऐसे में सबको लगा था कि rishabh pant not out रहेंगे क्योंकि कंक्लूसिव एविडेंस का फायदा बल्लेबाज को मिलता है। लेकिन दोस्तों, पूरी दुनिया तो उस समय हैरान रह जाती है जब थर्ड अंपायर ने rishabh pant को आउट करार दे दिया और जैसे ही स्टेडियम की बड़े स्क्रीन पर नोटआउट लिखकर आया, खुद rishabh pant से लेकर गंभीर और पूरे स्टेडियम की आंखें फटी की फटी रह गईं। किसी को भरोसा नहीं हुआ कि अंपायर सबके सामने बेईमानी कैसे कर सकते हैं। यहां तक कि rishabh pant तो भड़क गए थे। वह ग्राउंड अंपायर के पास गए, उनसे काफी चर्चा की। ग्राउंड अंपायर ने भी थर्ड अंपायर से काफी बातचीत की, लेकिन अंत में क्या फायदा हुआ। पवेलियन में बैठे-बैठे गंभीर, रोहित और कोहली भी इस फैसले का विरोध करते नजर आए, लेकिन बाद में क्या ही हो सकता था। थर्ड अंपायर अपने फैसले पर अड़े रहे और लाख विरोध करने के बाद भी rishabh pant को रोते हुए पवेलियन लौटना पड़ा। लेकिन rishabh pant का गुस्सा सातवें आसमान पर था।
वह बिल्कुल भी खुश नहीं थे। यहाँ तक कि वापस जाने के बाद भी पंत और गंभीर काफी बहस करते हुए नजर आए और इस विकेट के बाद तो जमकर बवाल मचा हुआ है। पूरे क्रिकेट जगत में डिबेट हो रही है कि rishabh pant आउट थे या नॉट आउट। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है कि rishabh pant आउट थे या नॉट आउट? अपनी कीमती राय नीचे कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसी ही धमाकेदार खबरें सबसे पहले जानने के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
चालीस रनों का पीछा करते हुए तहस नहस हो गया भारत का बैटिंग क्रम। उनतीस पर ढेर हुए पाँच धुरंधर रोहित कोहली भी हुए फ्लॉप तो फूट पड़ा है हेड कोच गौतम गंभीर का गुस्सा। और फिर रोहित और कोहली को जमकर खरी खोटी सुनाते हुए हेड कोच गौतम गंभीर ने एक ऐसा दिल दहला देने वाला बयान दिया है, जिसे सुनकर तो आपके भी होश उड़ जाएँगे। तो आखिर क्यों टीम इंडिया की नाकामी के बाद भड़क गए गौतम गंभीर? उन्होंने ऐसा क्या कह दिया ये तो आपको दिखाएँगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि रोहित कोहली को क्या टेस्ट से संन्यास ले लेना चाहिए? अपनी कीमती राय नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएँ। दोस्तों, वानखेड़े के मैदान पर तीसरे test match में टीम इंडिया ने पूरी तरीके से मैच में शिकंजा कसा हुआ था। तीसरे दिन की सुबह न्यूज़ीलैण्ड केवल एक सौ चौहत्तर रनों पर ऑल आउट हुई, जिसकी वजह से टीम इंडिया को केवल 146 रनों का टारगेट मिला था, जिसे चेस करना तो बच्चों का खेल था। टीम इंडिया के लिए ऐसा सबका मानना था, लेकिन न्यूज़ीलैण्ड ने इस मैदान में दिखा दिया कि क्यों वो पहली टीम बनी है जिसने भारत को भारत में टेस्ट सीरीज में रौंद दिया है। जी हाँ दोस्तों, न्यूज़ीलैण्ड के गेंदबाजों ने मैदान में ऐसा तहलका मचाया कि मैट हेनरी ने आते ही कप्तान रोहित का शिकार किया, जो केवल 11 रन बनाकर पवेलियन लौटे। तो उनके आउट होने के बाद तो भारत का बैटिंग क्रम ताश के पत्तों की तरह बिखर गया, जहाँ केवल एक रन बनाकर शुभमन गिल एजाज पटेल की फिरकी का शिकार बने। तो फिर इस गेंदबाज ने तो हमारे जख्मों पर नमक छिड़कते हुए टीम इंडिया की शान विराट कोहली का शिकार किया, जो केवल एक रन बना पाए। तो ग्लेन फिलिप्स ने यशस्वी जायसवाल को पवेलियन भेजकर टीम इंडिया की कमर ही तोड़ दी थी। तो वहीं गरीबी में आटा गीला बैटिंग करने उतरे सरफराज खान को भी एजाज पटेल ने पवेलियन भेजकर भारतीय टीम की जीत की उम्मीद की धज्जियाँ उड़ा दी थी, जहाँ केवल उनतीस रन ही बने थे और भारत के पाँच बल्लेबाज पवेलियन लौट गए थे। और ऐसा लग रहा था कि टीम इंडिया के लिए जीत बहुत मुश्किल है, जहाँ भारतीय बल्लेबाजों का यह दिल तोड़ देने वाला प्रदर्शन देखकर तो हर कोई बेहद निराश और उदास हो गया। पूरा हिंदुस्तान मायूस था, लेकिन दोस्तों सबसे ज्यादा गुस्से में तो गौतम गंभीर नजर आ रहे थे। उन्हें भरोसा ही नहीं हुआ था कि क्या हो रहा है, उनका गुस्सा चरम पर था। यहाँ तक कि स्टैंड में बैठे-बैठे वो गुस्से में इशारे करते हुए भी नजर आए। तो वहीं अब गौतम गंभीर ने गुस्से में तो अब बहुत बड़ा बयान दे डाला है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें गौतम गंभीर ने कहा है कि बेहद निराशाजनक है, हमारे बल्लेबाज इस सीरीज में बुरी तरीके से फ्लॉप साबित हुए हैं। यही वजह है कि हम सीरीज हार गए हैं। खासतौर पर रोहित शर्मा और विराट कोहली हमारी टीम इंडिया की बैकबोन है। जब भी मुश्किल स्थिति आती है तब पूरा देश, पूरी टीम अपने सीनियर खिलाड़ियों की तरफ देखती है, लेकिन इस मुश्किल में हमारे जो सबसे बड़े सीनियर ही सबसे ज्यादा फ्लॉप साबित हुए हैं। यही टीम इंडिया की खराब फॉर्म की सबसे बड़ी वजह है। यदि हमें विदेश में जाकर जीतना है, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का खिताब चाहिए तो रोहित शर्मा और विराट कोहली को बड़े रन बनाने पड़ेंगे, क्योंकि यदि ऐसे ही चलता रहा तो ये टीम में बोझ बन जाएँगे और इंडियन टीम में बोझ की कोई जगह नहीं है। वैसे भी लोग उन्हें टेस्ट टीम में नहीं देखना चाहते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि उन्हें टीम से निकालना पड़ जाए।
तो दोस्तों देखा आपने गुस्से में गौतम गंभीर तो अब रोहित शर्मा और कोहली को ही टीम से निकालने की बात कर रहे हैं, जो सुनकर तो पूरा देश हैरान रह गया कि कोई ऐसा कैसे कर सकता है। लेकिन दोस्तों अब आपको क्या लगता है कि रोहित शर्मा और विराट कोहली को टेस्ट टीम से बाहर निकाल देना चाहिए या नहीं? अपनी राय नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही शानदार खबरें सबसे पहले जानने के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।